हेलो एस्पिरेंट्स, जय हिंद जय भारत। कुछ ही घंटों बाद आपके जीवन का बहुत बड़ा एग्जाम NDA का पेपर कंडक्ट होने वाला है और मुझे उम्मीद है कि सारे एस्पिरेंट्स फुल जोश में होंगे, हाई कॉन्फिडेंस में होंगे और यस, जोश के साथ साथ आपके पास होश भी होगा। आज का ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि मैं आपको समझाने वाला हूं कि भाई लाखों एस्पिरेंट्स 16 अप्रैल को एग्जाम देने बैठने वाले हैं, लेकिन कुछ लोग कुछ लोग ही इस एग्जाम को क्लियर करने वाले हैं। अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे एस्पिरेंट्स पीछे रह जाएंगे, उनकी आंखों का सपना सपना ही बना रह जाएगा, रिटन एग्जाम शायद उनका क्वालिफाई ना हो पाए। और हर बार हर बार ये एग्जाम होता है, हर बार बच्चे फुल जोश के साथ एग्जाम हॉल के अंदर घुसते हैं, लेकिन कई बच्चों का ये सपना पूरा नहीं हो पाता कुछ छोटी छोटी गलतियों के कारण। तो आज के इस वीडियो में मैं कोशिश कर रहा हूं कि मेरा जितने साल का एक्सपीरियंस है उसको पूरा का पूरा कलेक्टिव, पूरा क्यूमुलेटिव करके आपको उसका एक सार दे दूं कि किस तरह की गलती बच्चे करते हैं जिससे कि उनको सिलेक्शन की जगह रिजेक्शन फेस करना पड़ता है। दोस्तों, आपका 16 अप्रैल को एग्जाम है, आप लोगों को यह समझना है कुछ ही घंटे बचे हुए हैं और यह कोशिश करनी है कि एग्जाम हॉल में इतना धुआंधार, इतना जबरदस्त परफॉर्मेंस दे हम लोग कि एग्जाम हॉल से बाहर निकल के हमारा मेरिट लिस्ट में आना सुनिश्चित हो जाए, एश्योर हो जाए, ताकि हम 16 तारीख की शाम से ही अपने एसएसबी की तैयारी करना शुरू कर दें। खुद को एसएसबी के लिए प्रॉपर तरीके से तैयार करना और उसके बाद मेडिकली फिट करने की जद्दोजहद भी हमें करनी है। बस कल के बाद से हम उसमें भी लग जाएंगे। क्या क्या ट्रिक्स होती हैं एसएसबी निकालने की, यही बताऊंगा मैं आप लोग को। लेकिन आज का ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि मैं आपको बहुत सारी चीजों से यहां पर अवगत कराने वाला हूं। तो शुरू करते हैं, सारे पॉइंट टू पॉइंट में लिखे हुए हैं, क्या क्या दिक्कतें बच्चों को आती हैं, सब कुछ मैंने लिखा हुआ है। तो let's begin from the beginning. दोस्तों, सबसे पहली बात, आज शाम को ही आपको अपना स्टेशनरी प्रॉपर बना के रख लेना है, कोई भी केयरलेसनेस में नहीं करनी है। स्लीप प्रॉपरली, आज की रात कम से कम आपको 8 घंटे सोना है, 9 घंटे सो जाओ तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पजल बहुत है, ये एग्जाम में पजल बहुत है, दिमाग से छेड़खानी बहुत होने वाली है। तो मेक श्योर कि आप पूरी तरह से तैयार कर लो खुद को, अच्छी तरह नींद लो, दिमाग को शांत करो। प्रॉपर शांत करने के बाद आप कल एग्जाम देने जाना। 8 घंटे की नींद ले लो, कोई उसमें दिक्कत नहीं है, रात भर पढ़ने की जरूरत नहीं है, गलती मत करना ये वाली, क्योंकि वहां पर आप लोग क्या होता है फिर कैलकुलेशन भी नहीं कर पाते अच्छी तरह से जब नींद प्रॉपर नहीं होती तो। अवॉइड ईटिंग टू मच, अब आपको एग्जाम से पहले हल्का खाना खा के जाना है, नाश्ता करके जाना है, वो भी ऐसा कुछ खाना है जिससे कि आपका दिन जो एग्जाम का पूरे जो आवर्स है वो कट जाए। पेट नहीं भरना है, पेट भर लिया आपने तो आधा गेम वहीं खराब हो जाता है, आपकी आधी इफिशियंसी वहीं खत्म हो जाती है। रीच बिफोर 30 मिनट्स, आप अपना सेंटर जो भी एडमिट कार्ड पर आया है वो अच्छे से देख लीजिए कहां पर है, लोकेट कर लीजिए, और तीस घंटे तीस मिनट पहले पहुंच जाइएगा, क्योंकि अब ये वाला टाइम नहीं बचा कि आप अब भी मतलब ऑफिसर लाइक क्वालिटी में ये सारी चीजें काउंट होती हैं, राइट। अब ऐसा नहीं कि भागते हुए जा रहे हैं, दौड़ते हुए जा रहे हैं, ये वाला चीज मत करिएगा बिल्कुल भी। तीस मिनट पहले पहुंच जाइएगा, तीस मिनट पहले पहुंचेंगे तो आप कम से कम अच्छे सेटल डाउन हो जाएंगे, सेटल डाउन हो जाएंगे तो अच्छे से वहां पे जो वॉशरूम वगैरह है वो आप चेक कर लीजिए कहां पर वॉशरूम है, क्योंकि एग्जाम के बीच में हो सकता है वॉशरूम जाने की जरूरत पड़ जाए। अब वो सरकारी स्कूल होते हैं, कुछ कुछ आपके लिए अननोन स्कूल होते हैं, पता लगा कि आप क्लासरूम से बाहर निकले और आपको वॉशरूम ही नहीं मिल रहा, तो ये सारे काम नहीं करने हैं। तो एग्जाम के दौरान तो वैसे हमेशा वॉशरूम जाना अवॉइड करना चाहिए, पानी की बॉटल कैरी करिएगा, लेकिन आप हमेशा सिप बाय सिप लीजिएगा पानी, बहुत मत पीजिएगा, पता लगा बार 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 वॉशरूम जाना पड़ रहा है, ये भी नहीं है एक्सेप्टेबल। तो आप क्या करिएगा, पहले ही जस्ट एग्जाम से पहले मैम से बोल दीजिएगा कि मैं बैठ गया हूं, ओएमआर फिल करने लग जाइएगा, और मैम से पूछ लीजिएगा, इन्विजिलेटर से पूछ लीजिएगा कि मुझे एंड टाइम पे बता दीजिएगा आप कि कब आप मुझे वॉशरूम जाने से रोक देंगे, उससे पहले मुझे वॉशरूम जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। Be comfortable, officer like quality मतलब आपको एक्सप्रेस करना भी आना चाहिए विथ प्रॉपर रिस्पेक्ट। अगर आप इन्विजिलेटर से बोलेंगे तो वो ऐसी बात ही नहीं कि जो आपसे सुनेंगे नहीं, ठीक है। उसके बाद ओएमआर शीट को अच्छे से फिल करिएगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए ओएमआर किस तरह से फिल होती है। ओएमआर में बबल्स होते हैं बेटा, ऐसे बबल्स होते हैं, उसमें क्या ग्रिड्स होती है, ग्रिड सिस्टम होता है, मतलब यहां पे बबल ऐसा, यहां बबल ऐसा, यहां बबल ऐसा, यहां बबल ऐसा, ये ग्रिड होती है, राइट, ऐसी ग्रिड्स होती हैं ये। तो इसको फिल करनी है आपको, इसको फिल करना है। तो मशीन क्या करती है, अगर आपने इसको जोर से फिल कर दिया और ये ग्रिड पार कर दी, ये ग्रिड पार कर दी, तो वो दोनों को टिक मान लेता है, दोनों को टिक मान लेता है और वो गलत हो जाएगा आंसर। आप सोचेंगे कि जोर से नहीं, तो बहुत कम भी फिल नहीं करना है और बहुत ज्यादा फिल भी नहीं करना है, वो एक ग्रिड से पार होकर दूसरे ग्रिड चला जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। और कभी भी ओएमआर को आपको फोल्ड नहीं करना है, अगर फोल्ड करके लाइन यहां पे आ गई तो वो सारे के सारे टिक मान लेगा, जितनी जगह पे लाइन आ रही है सारे के सारे ऑप्शन टिक मान लेगा। यही तो खास बात है ओएमआर की, हैवीनेस चेक करता है वो, अगर इस लाइन के कारण उसमें हैवीनेस आ जाएगी तो मशीन है वो, तो मैनुअल चेक होना नहीं है, ऑटोमेटिक चेक होना है। आपने नाम अच्छे से फिल नहीं किया, उसमें ऑप्शंस अच्छे से फिल नहीं किए, तो आप वैसे ही रिजेक्ट हो जाओगे, मतलब जंग में उतरने से पहले ही रिजेक्ट हो जाओगे आप। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, ठीक है। सारे क्वेश्चन सात आठ मिनट में आपकी आंखों के सामने से गो थ्रू करने की मैंने हर वीडियो में कहा है आप लोगों से कि पेपर जैसे ही मिलता है तो सात आठ मिनट में, दस मिनट में आंखों के सामने से सारे के सारे क्वेश्चन गो थ्रू कर लो और टिक कर लो कि कौन से तीस सवाल पहले करने हैं आप लोगों को, कौन से चालीस सवाल पहले करने हैं, जिसमें आपको सवाल का सिलेक्शन ऐसे करना है ना ही सिर्फ वो आपसे बने, बनना तो चाहिए ही, लेकिन वो सवाल छोटे भी होने चाहिए, है ना। मैट्राइसिस डिटर्मिनेंट के छोटे वाले सवाल हो तो वो कर लीजिएगा, है ना। आपको अर्थमेटिक के, ज्योमेट्रिक के, प्रोबेबिलिटी के सवाल अगर छोटे वाले हों, परम्यूटेशन के सवाल छोटे वाले तो वो कर लीजिएगा। तो सात आठ मिनट में गो थ्रू कर लीजिए और मेक श्योर कि you understand कि what all question we have to do. Tricky options जो रहते हैं वो समझना है आप लोगों को कि एनडीए जो होता है ना ही सिर्फ एग्जाम को ट्रिकी बनाने की कोशिश करता है, बल्कि जो क्वेश्चन के साथ साथ उसके जो एमसीक्यूज होते हैं उसको भी बहुत ट्रिकी तरह से डालता है, ताकि आप लोग हल्का सा आंसर पढ़ के टिक मार दें, जबकि वो थोड़ा सा माइन्यूट चेंज होने के कारण वो ए की जगह सी बन जाता है, सी की जगह बी बन जाता है। तो आपको चारों ऑप्शन देखकर अपना आंसर टिक करना है, इतना टाइम तो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। पहले 50% टाइम बहुत क्रूशियल है। पहले 50% टाइम में आपको मैक्सिमम नंबर गेन करने हैं, वो वो क्वेश्चन फटाफट फटाफट करने हैं जो कि आपको आते हैं और कम टाइम में सॉल्व हो जाते हैं। तो 50% टाइम में अगर 120 मिनट है तो 60 मिनट में पहले एक घंटे में आपके सारे बेस्ट क्वेश्चन का आंसर आपका निकल जाना चाहिए, क्योंकि हर क्वेश्चन का मार्क्स तो सेम है, वेटेज तो सेम है। तो कोशिश ये करनी है आप लोगों की सबसे पहले, पहले, सबसे पहले शुरुआत में ही ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करके सबसे कम टाइम में मैक्सिमम मार्क्स आप गेन कर लें, ठीक है। क्योंकि माइंड एक्टिवेशन में भी कम से कम 15 से 20 मिनट लग जाएगा आपका शुरू शुरू में। तो यहां पर जब माइंड एक्टिवेट ही नहीं हुआ है तो उसको ट्रिकी क्वेश्चन देने का फायदा नहीं है। आसान सवाल करो, खटाखट नंबर पाओ, फिर आगे बढ़ो, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन पे ईगो पे नहीं लेना है आपको, do not stick to any question. आपको ईगो पे नहीं लेना है। क्वेश्चन बन रहा है तो ठीक, नहीं बन रहा है तो let's move to next question. आपको ये नहीं करना कि मैं तो करके रहूंगा आज, कैसे इसने मुझे ऐसा सवाल दे दिया, ऐसा नहीं करना है आप लोग को, है ना। Get maximum marks in minimum number of time, minimum minutes, right. Keep tracking time, आपको पूरे टाइम अपने टाइम को देखते रहना है कि अब मेरे पास एक घंटा बचा है, अब मेरे पास 50 मिनट बचे हैं, अब मेरे पास 40 मिनट बचे हैं। तो बहुत फ्रिक्वेंटली भी देख के टाइम वेस्ट नहीं करना है, पैनिक नहीं होना है, लेकिन हाँ आपको टाइम का ट्रैक तो रखना पड़ेगा दोस्तों। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि मेरे बहुत सारे एस्पिरेंट्स इस पर ध्यान नहीं देते, इसको हल्के में ले लेते हैं। और ये सब चीजें ऑफिसर लाइक क्वालिटी में आती हैं। आप सोल्जर वाला एग्जाम नहीं दे रहे हो, आप ऑफिसर बनने के लिए एग्जाम दे रहे हो। तो अगर आपके अंदर ऑफिसर लाइक क्वालिटी में ही नहीं है तो यहां पे आपकी आधी ऑफिसर लाइक क्वालिटी जज कर ली जाएंगी, राइट। तो शायद आप यही अगर टाइम पे ही नहीं पहुंच पाते हैं आप लोग, तो आप फिर काहे के ऑफिसर, है ना। फिर आप better you prepare for Agniveer, soldier वाले में चले जाइए आप लोग। मेरी बात कड़वी लग सकती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सारी बातें सही हैं, राइट। तो गाइज हमने बहुत मेहनत करी है, हमारी टीम ने मेहनत करी है, आपने ही मेहनत करी है, ईमानदार रहे हम लोग शुरुआत से। तो मेक श्योर कि इस अपॉर्चुनिटी को रिजल्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं और हम 16 तारीख से कल से ही एसएसबी के लिए और मेडिकल के लिए तैयारी करना शुरू कर देंगे। अच्छे से करिएगा, ईमानदारी से करिएगा, चीटिंग मत करिएगा, अपने खुद पर विश्वास रखिए, आपसे बेहतर आपके लाइफ के लिए कोई और नहीं सोच सकता। तो चीटिंग वगैरह के लिए बिल्कुल मत सोचना, किसी और के में ताकत झांकी मत करना, सिर्फ खुद पे ध्यान देना और अच्छे से करना बेटा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, जय हिंद।